मुंबई के पास चिटवाला में दिल रहलाने वाली यह घटना पिछले दिनों सामने आई थी गणेश दिन का नामक 26 वर्षी वक अपनी प्रेमिका के साथ अंबरनाथ के चिंच पाड़ा नालंभी गाउं के पास घूमने आया हुआ था यह जगह सूनसान थी रात के आठ बजी के आसपास जब गणेश और उसकी प्रेमिका मोटर साइकल पर एकान पर बैट कर बाते कर रहे थे तब ही एक युवक इनके पास आया यह युवक मोटर बाइक रूट के इरादे से आया था पुलिस के मताबिक इस युवक ने लड़की के साथ इस दर्म्यान अश्लील हरकत करनी शुरू कर दी जिसका गणेश ने विरोध किया तब ही आरूपी संजर नर्वडे ने गणेश पर बोली चला दी पाच मार्श को Щाम को हमें इन्फर्मेशन मिला था एक फैरिंग हूआ है और एक लड़की के साथ में बलतकार हूआ है इह इन्फर्मेशन कल्यान तालू का पुलिसेशन को गम्वारणाच पुलिसेशन दिया था पाइस जाने के बाद ऐसा पता चला कि यह जो का विक्टिम है जो उसका डिसीज है यहाँ उसका डिथ हुआ है वह गनेश दिंकर नाम है उसका वह अपनी गरल फ्रेंड के साथ में गुमने के लिए आए था जंगल में तो उसको लूप पी पी में जाना था उसको जब अंदर गया जंगल में तो जंगल के अंदर से एक अदमी आया उसने उनको मोटर साइकल की चावी मागी और पैसे मागे तो उन्होंने नहीं दिया नकार देने के बाद उनके साथ में उनका जगडा हुआ यह जो आरूपी है उसने जो गनेश दिनकर है उनके उपर फाइरिंग किया पाच राउन फाइर किया उसमें वो इंजोर हो गया और निचे गिर गया बाद में उसकी गल्फरेंड थी उसको उसने जंगल में ली जाके उसके साथ में रेप किया और बाद में उसको छोड़ दिया लड़की बागते हुए रोड़ पी आ गए उसने लोगों का हेल्प मा पुलिस वहां पहुची, बाद में कल्यान तलो का पुलिस पहुचे, हमारे सभी ऑफिसर होँचे, हम तपास कर रहे थे, पाच-छे टीम बनाई, हमारा आईजे साब ने यहां विजिट किया, उन्होंने भी गाइडन्स किया तपास में, इच्छे टीम उसके इन्विस्टिक् उसका जो कंप्लेनन्ट था, वो कंप्लेनन्ट और यह गुने के कंप्लेनन्ट यह, विक्टिम लड़की, उनके साथ में बैटके स्टड़ी किया, ऐसा समझ में आया कि दूने गुने का मोड़ा सपरेंडी यकी है, तो उसा आधार पी इन्विस्टिकेशन चालू था हमारा मुने कुछ गोपनी जो लोग थे, मुवारे जो खबरी लोग थे, उनसी इन्वानमेशन लिया, टेक्निकल इविडन्स कलेट किया, और कल सबेरे परशिक लाज उल्लास नगर से, यह आरोपे संजेज नरवडे, उसको पुलिस ने आरेश किया है